बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? अच्छा बेटा, बच्चों की रिक्वेस्ट आ रही थी <clears throat> कि मिस आपने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए हैं काइंडली आप इसमें इनको सॉल्व भी करवा दें। बैलेंस इक्वेशन पे भी हमारी लेक्चर अपलोड है बेटा, आप देख सकते हो। जो जो चीज़ें नहीं हैं इसमें वो मैं आपको करवा दूँ। Numericals की इंशाल्लाह मैं एक अलग क्लास लूँगी, वन बाय वन मैं आपको इसका सारा सोल्यूशन दूँगी। ये Number of Electrons, proton, neutrons वगैरह भी बताऊँगी, कन्वर्ट करना, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगी। आज की बेसिकली जो हमारी क्लास है वो Electronic configuration पर है। आप मेरे कैसे मैं पेपर में क्वेश्चन नंबर 12 है, ज़रूरी नहीं 2023 में अगर ये मैं लेक्चर बना रही हूँ तो ये सिर्फ 2023 के लिए है, ऐसा नहीं है। ये लेक्चर तमाम बच्चों के लिए, आने वाले सालों में भी बच्चे इसी की हेल्प से Electronic configuration ईजिली कर सकते हैं। ठीक है जी, अब हमारे पास क्वेश्चन देख लीजिए कि बेटा। अब हम आ जाते हैं अपने जो आज के क्वेश्चन पे, जो हमारा Electronic configuration है, इस पर डिटेल वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है। तो आपने बेसिकली करना ये है कि उसको ज़्यादा अच्छे तरीके से देखना है। और ये जो मैंने क्वेश्चन आप लोगों को इसमें दिए थे वो मैं आपको वन बाय वन करके छोटी छोटी वीडियोस बना के मैं आप लोगों को समझा दूँगी। आज मैं Electronic configuration करवाने के साथ साथ आपको Block, Period और Group भी बता दूँगी इन्हीं एलिमेंट्स का। इसमें ये होता है बाज़ दफ़ा वो आपसे Group, Period और Block भी पूछ लेता है, फिर आप कहेंगे मिस Ustani g आपने तो कहा था सिर्फ Electronic configuration करें, क्योंकि Block और Period Group निकालने के लिए भी Electronic configuration मस्ट होती है। ठीक है बेटा, तो हम अपना पेन ले आते हैं और आपको बताते हैं। पहले तो आपको चार्ट बनाना आना चाहिए, जैसे कि चार्ट मैंने आपको पहले ही बनाना बताया था। ठीक है जी, जो पहले की लेक्चर अपलोड हैं आप उसको जाकर देख सकते हैं। जैसे कि के शेल में 1 2 Electrons होल्ड करते हैं, एल एम में 8 होते हैं, एन में 18 होते हैं। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें जो है हम ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन ग्राफ के ज़रिए आज पढ़ के और फिर आपको Electronic configuration basic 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 बताएंगे। और फिर इंशाल्लाह इसमें Group, Period और Block निकालना भी मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप इजीली इसमें निकालेंगे। कुछ कंडीशंस ऐसी होती हैं, थोड़ा सा डिफरेंट होता है, जिसके ऑर्बिट्स वगैरह कंप्लीट होते हैं, बच्चे उसमें ज़रा Block Period निकालने में गड़बड़ कर देते हैं, वो आज आप लोगों से डिस्कस करेंगे। चलें आ जाते हैं अपने पेन की जानिब, पेन ले ओपन कर लेते हैं। अब जैसा कि आपको नज़र आ रहा है Electronic configuration है, गिवन एलिमेंट्स आपके पास दिए गए हैं, जैसे कि कार्बन 6 है, नियॉन 10 है, मैग्नीशियम 12, एल्यूमिनियम 13, क्लोरीन 17, आर्गन 18, फास्फोरस 15, नाइट्रोजन 7। ये सारे ऑलरेडी वैसे मेंशन होते हैं एग्ज़ाम में, लेकिन अगर नहीं भी आए तो आप लोगों ने परेशान नहीं होना। आपने जो है ज़ाहिर से कोई और नंबर भी आ गया तो इसका एटॉमिक नंबर वैसे गिवन होता है मोस्टली, अगर नहीं हुआ तो आप कम से कम याद कर कर जाएँ 30 तक के आपको एटॉमिक नंबर्स जो है वो याद होने चाहिए तमाम एलिमेंट्स के। ठीक है जी, यहाँ पे अभी ये इन्हीं के करवाने के साथ एक्स्ट्रा भी थोड़े से करवा दूँगी, Group, Period और ब्लॉक्स भी मैं आपको लेना बताऊँगी। जैसा कि मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ पर मैंने आपको कुछ प्रैक्टिस शीट्स भी दी थी, ये सारी प्रैक्टिस शीट्स जो है हम सॉल्व करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। ठीक है जी, वन बाय वन सब करेंगे ताकि अच्छे तरीके से आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर करवा सकूँ। तो मैं थोड़ा सा वाइट पेज पर आ जाती हूँ ताकि कराने में ज़रूरी नहीं है ये 2023 के लिए हो, हर साल के लिए होगा। तमाम बच्चे हर साल इसको, इसलिए मैं इस वीडियो में बता रही हूँ, हर साल ही बच्चे इसको फॉलो कर सकते हैं हर साल के लिए। ठीक है जी, अच्छा आ जाते हैं। आप सबको पता है के शेल, L M N O P. के शेल में कितने Electrons होते हैं? वन एस टू, इस तरीके से दो होते हैं, two S two, two P six, इसमें आठ होते हैं, छः और दो आठ। अच्छा एक चीज़ ये भी याद रखिएगा, एस में टू इलेक्ट्रॉन होल्ड करते हैं इसलिए एस टू होता है, और पी में सिक्स इलेक्ट्रॉन होल्ड करते हैं इसलिए पी सिक्स होता है, डी में टेन इलेक्ट्रॉन होल्ड करते हैं तो इसलिए डी टेन होता है बच्चे, और एफ जो है वो फोर्टी। काफ़ी टाइम बाद मैं केमिस्ट्री पढ़ा रही हूँ, उमूमन मैथ्स ही पढ़ाती हूँ बच्चों को, तो आ, बच्चों की रिक्वेस्ट थी मेरे आपने गेस तो बनाया है तो आप हमें एटलीस्ट का सोल्यूशन तो दे दें, तो इसी वजह से मैं आपको इन तमाम का सोल्यूशन भी साथ साथ दे रही हूँ, ठीक है। ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है जी। One S two, two S two, two P six, ये हो जाएगा three S two, three P six. अगर थोड़ा सा राइटिंग में इस तरह इशू होगा देख लीजिएगा, इसलिए मैं साथ साथ आपको पढ़कर भी बता रही हूँ। थ्री डी टेन, ठीक है जी, ये टेन है ऊपर। फिर आ जाएगा four S two, four P six, four D ten. एक चार्ट बनाना पड़ेगा, बाकी खुद ही आ जाएगा आपको। और फोर एफ फोर्टीन, ठीक है। इसी तरीके से five S two, five P six, इतना ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती फिलहाल, छोटे छोटे ही एटॉमिक नंबर्स वो आपको देते हैं, उसके अकॉर्डिंग आपको बनाना पड़ता है, लेकिन आप लिख लें ताकि आपको याद रहे। इसी तरह आप बढ़ाते चले जाएंगे कि एल एम एन ओ, इस तरह करते चले जाएंगे आप। ज़्यादा बड़ा एलिमेंट हो जाए तो फिर आपको मज़ीद एक बढ़ाना पड़ेगा, ये हो जाएगा एफ फोर्टीन। सेम ऐसे ही six S two, six S, six P six, six D ten और सिक्स एफ फोर्टीन, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा कलर चेंज करके आपको यहाँ पर दिखाती हूँ बच्चे कि आपने करनी कैसे इलेक्ट्रॉनिक इस तरीके से आपने एरो में जाना है, मतलब इसकी टिप्स यहाँ से शुरू करना है, उस एरो वाले पॉइंट पे आके रुकना है। इस तरह पहले आप एरो बना दें। बच्चे अमूमन को इस तरीके से ले रहे होते हैं सीरियल वाइज, सीरियल वाइज नहीं लिया जाता, सो इस तरीके से लिया जाता है। देखो ये मैं बना देती हूँ ऐसे करके ताकि आपको थोड़ा सा यहाँ पे अंदाज़ा हो जाए कि हम क्या करने लगे हैं, ठीक है। अब पहला वाला आपका एलिमेंट था कार्बन, पहला वाला आपका एलिमेंट क्या था बच्चे? कार्बन। देखो कार्बन, कार्बन का एटॉमिक नंबर है हमारे पास सिक्स। इसकी Electronic configuration करनी है हमें वन एस टू, यूँ जाएंगे, देखो वन एस टू ये हो गया, फिर इस तरीके से टू एस टू और हमारे पास टू एस टू हो गया, फिर यहाँ आ जाएंगे टू पी, इधर आए इधर आए और फिर इधर आए, तो क्या हो जाएगा टू पी 2 हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास कार्बन का एटॉमिक नंबर 6 होता है, तो 2 4 और ये 6 पूरे हो गए। इस तरीके से आपने इसकी Electronic configuration कर देनी है इस सवाल में, इतना इनफ। लेकिन अगर वो आपसे इसका Block पूछ ले, आपसे Period पूछ ले, फिर आप क्या करेंगे? तो आप उसके लिए लिखें यहाँ पर Block. अगर वो हमसे इसका Block पूछता है तो इसका Block क्या है, तो आपको ये चीज़ें सारी आनी चाहिए ना, Block Period वगैरह, तो हम वो चीज़ें भी आपको इधर ही करा देंगे। अब आप सबको नज़र आ रहा है कि इसका जो Block है वो एस Block, पी Block है। कार्बन का जो Block है ये वाला देखें, ये, ये पी Block है, ठीक है। और इसका जो Period है, इसका जो Period है वो 2 है, ये सेकंड Period है, सेकंड लगा लो। और इसका जो Group है वो आप कैसे पहचानोगे, इसके जो आप ये देखोगे, आप ऊपर देखो हमारे पास इसके पास जो पी है इसके ऊपर 2 Electrons मौजूद हैं इसके लास्ट ऑर्बिट में, और ये हमारे पास जो 3 हमने ये हमने 2 जहाँ से लिया है ना बेटा, जो Period है ये highest principal of quantum number होता है, यहाँ से होता है। अच्छा फ़िलहाल मुझे कार्बन नहीं कराना चाहिए था, पहले मुझे कुछ छोटा एलिमेंट कराना चाहिए था ताकि आप वहाँ से क्लियर करते। चलिए कोई मसला नहीं, पहला कार्बन था वो मैंने आपको करवा दिया। अब ऐसा अगर हो जाए ना कि लास्ट ऑर्बिट आपके पास ये पी आ जाए इस तरीके से, तो आप इन दोनों एस और पी इन दोनों के ऊपर जो Electrons हैं इनको ऐड करके इनका Group फाइंड करोगे, तो ये 2 प्लस 2 कितना हो जाएगा हमारे पास, यहाँ हो जाएगा 4। तो आप कहोगे हमारे पास Group तो इसका 4 है। अब हमें सब Group कैसे पता चलेगा? सब Group के लिए एक चीज़ याद रखिएगा बेटा, सब Group के लिए अगर हमारा, हमारा लास्ट ऑर्बिट एस और पी है, अगर हमारा ये वाला जो लास्ट ऑर्बिट है अगर वो एस और पी है, ठीक है, क्या बताया मैंने आपको कि हमारा जो लास्ट ऑर्बिट है ये वाला एस और पी है अगर, तो उसका सब Group जो है वो ए होगा। आपने इस तरह ए लगाना है। समझ में आई ये चीज़? अगर हमारा लास्ट Group जो है वो एस और पी है, ठीक है, तो हमारे पास हमारा सब Group ए होगा। अगर हमारा लास्ट Group जो है डी और एफ आ जाता है तो सब Group हमारा फिर बी होता है, ठीक है, ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है जी। लास्ट ऑर्बिट एस पी होगा, ये दो होंगे एस पी होगा, तो हमारे पास Group क्या है वो ए होता है, सब Group ए होता है। और अगर डी एफ, अच्छा ये एफ बना, डी बना दिया है मैंने, ये एफ है, एफ फोर्टीन होता है, ठीक है। और अगर हमारे पास हमारा लास्ट ऑर्बिट जो है वो हमारे पास डी और एफ है तो उसका सब Group हमारे पास क्या होता है, बी होता है, यहाँ लिख देती हूँ, ठीक है जी। ये चीज़ समझ में आ गई अब आप लोगों को। चलें यहाँ से मैं इतनी चीज़ जो है यहाँ से इरेज करती हूँ, फिर मैं आपको नेक्स्ट वाला बताती हूँ कि नेक्स्ट वाला किस तरीके से होगा। अच्छा यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, देख लीजिएगा, ये एफ़ है, टाइपिंग में वो लिखते हुए मैंने ध्यान नहीं दिया बनाते हुए, जबकि वो हमारे पास जो है एफ़ है, एस पर 2 है, पी सिक्स है, डी टेन है और एफ जो है वो आपके पास कितना है, 14 है, ठीक है जी। इसी तरीके से आपने सब Group का अंदाज़ा कहाँ से लगाना है, आपने इसके लास्ट ऑर्बिट से लगाना है। लास्ट ऑर्बिट एस और पी आ रहा है तो आप कह दो कि सब Group ए है, और अगर लास्ट ऑर्बिट जो है वो डी एफ आ रहा है तो आप कह दोगे कि हमारे पास जो है वो हमारा जो सब ग्रुप है वो बच्चे क्या है, वो बी है, ठीक है जी। अच्छा जी, ज़रा थोड़ा सा टाइम लेता है ये मिटाने में, तो अगर मैं सारा ही यहाँ से इरेज करूँगी तो ये मेरा पूरा चार्ट हो जाएगा इरेज, तो मुझे वो नहीं करना बेसिकली। अच्छा जी, आ जाते हैं अपने पेन पर। चलो भाई, अब हमने कहा हमारा सेकंड वाला ले लेते हैं। अगर मैं कह दूँ यहाँ पे हमारा सोडियम, सोडियम कितना है हमारे पास, हमारा ग्यारह है। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है, ग्यारह। तो आप इसकी Electronic configuration कैसे करोगे, वन एस टू, ठीक है जी, फिर करोगे टू एस टू, ठीक है, फिर हो जाएगा टू पी सिक्स, ठीक है, और फिर हो जाएगा थ्री एस वन, दो छः दो आठ दो दस और एक और चाहिए तो हम हो जाएगा थ्री एस वन, ठीक है जी। यहाँ से देखो वन एस टू, फिर ये टू एस टू ये वाला आया, फिर थ्री पी सिक्स इसको लेंगे और फिर ये थ्री एस वन को ले लेंगे। दो ये हो गए, दो ये हो गए, चार छः हो गए, आठ और एक यहाँ से हो गया तो कितने हो गए, दस, ग्यारह, ग्यारह हो गए। अब यहाँ पे हमारा Block क्या है, अब हमारा यहाँ पे Block क्या है, हमारा Block जो है वो एस है, ठीक है। लास्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन, वन इलेक्ट्रॉन। लास्ट ऑर्बिट जो है हमारे पास इसमें कितने Electrons है, वन है, एस के ऊपर वन है, तो ये हमारे पास एस Block है। और हमारा Period क्या है यहाँ पर, जो हमारा Period है वो थर्ड है, ठीक है जी, थर्ड हो गया, इसको देख लो। और हमारे पास हमारा जो Group है वो है वन। Group क्या है हमारे पास, हमारा वन है, क्योंकि इसके लास्ट ऑर्बिट में कितने Electrons मौजूद हैं बेटा, आपको सब नज़र आ रहा है ऊपर वन Electrons है एस में, तो आप कहोगे कि इसका हमारे पास Group वन है। और ये लास्ट ऑर्बिट जब एस और पी होता है, ठीक है, तो ये थ्री जो हमने लिया है थर्ड, ये हमारे पास highest principal of quantum number है, ठीक है जी, थ्री। और Group जो है हमारे पास वन है क्योंकि हमारे पास वन इलेक्ट्रॉन है इसके लास्ट ऑर्बिट में। और जब हमारे पास एस और पी आ जाता है लास्ट ऑर्बिट में तो सब ग्रुप क्या होता है, ए, तो इसका सब ग्रुप जो Group जो है वो वन ए हो जाएगा। सोडियम का ऐसे करोगे। अब मैं क्या करूँगी, थोड़ा थोड़ा करके इरेज करूँगी, ज़्यादा चीज़ें इरेज नहीं करेंगे, सिर्फ अपनी यही चीज़ें इरेज करेंगे ताकि यहाँ से आपको सेकंड वाले का भी मैं यहाँ से बता दूँ। अच्छा जी, ये तो हमारे पास सोडियम हो गया। अगर हम यहाँ पर ले लें कैल्शियम, कैल्शियम का नंबर कितना होता है हमारे पास, कैल्शियम का नंबर आप सबको पता है कि कैल्शियम का नंबर हमारे पास है बीस। इतना लिखे रहने देती हूँ, एक्स्ट्रा चीज़ मिटा देते हैं, बाकी जो है हम यहाँ पर लिखे रहने देते हैं, ठीक है जी। कैल्शियम का अगर आपको ये Electronic configuration करना आ गई है ये वाली सारी, तो ये तो आप कर सकते हैं। ये मैं थोड़ा सा बता देती हूँ, बाकी मैं आपको फिर डायरेक्ट डायरेक्ट बताती हूँ क्योंकि मुझे यहाँ ज़रूरत पड़ रही है, बोर्ड की स्पेस कम है और कंजस्टेड हो रहा है काम, बिल्कुल हलवा सा बन जाएगा, खिचड़ी बन जाएगी यहाँ पर, ठीक है। तो फिर बात बात यह है कि आप ये देखो इस तरीके से आपने लेना होता है, मैं आपको थोड़ा बता दूँ यहाँ पर देखो इस तरह इस नंबर को लोगे, फिर इधर आओगे, इसको लोगे, फिर इसको लोगे, फिर ten four six five three, इस तरीके से इनकी इस एंड पॉइंट से शुरू करोगे और इस तरह एरो पर आते हैं, इस तरह इस तरह नहीं लेना, ठीक है। ये एरो लगाने का मकसद ही यही है, ठीक है जी।
चलें डायरेक्ट करते हैं। अगर मैं आपको कह दूं कैल्शियम, कैल्शियम बीस है, तो आप डायरेक्ट बताओगे इसका एटॉमिक नंबर बीस है, आप कहोगे one s two, two s two, two p six, three s two, three p six and four s two. ठीक है, ये हमने इसकी Electronic configuration कर ली। अब बताओ इसका Block क्या है। इसका जो Block है वो है एस। ठीक है, इसका Period क्या है, इसका Period जो है वो हमारे पास क्या है, फोर है। Highest quantum number, principal of quantum number क्या है, फोर्थ Period है। और इसका Group, अगर हम इसकी बात करें इसके Group की, तो Group कितने Electrons हैं, इसके लास्ट ऑर्बिट में टू Electrons हैं, तो टू हो गया। और एस और पी आ रहा होगा तो सब Group क्या है, ए, तो ये टू ए है कैल्शियम। नोट कर लो जल्दी से, आगे बढ़ते हैं। अब Electronic configuration करना तो आप लोगों को आ गई है ना। अब आ जाता है मैग्नीशियम पर। मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है बारह। इसकी Electronic configuration क्या होगी, one s two, two s two, two p six, three s two. ठीक है, इसके लास्ट में कितने Electrons मौजूद हैं, टू Electrons मौजूद हैं। देखो बारह करना है ना, छः दो आठ दो दस और दो बारह। तो अगर हम बात करें इसके Block की तो आप कहोगे इसके Block जो है वो एस है। अगर हम बात करें इसके Period की तो आप कहोगे इसका जो Period है वो क्या है, थर्ड है। ठीक है, क्योंकि हाईएस्ट कौन का प्रिंसिपल ऑफ क्वांटम नंबर ये थ्री है। और अगर हम बात करें इसमें Group की तो आप कहोगे इसका जो Group है वो सेकंड है, क्योंकि इसमें लास्ट Electron कितने आ रहे हैं, लास्ट ऑर्बिट में दो Electron है तो इसका Group 2 है। लेकिन अब सब Group कैसे पता चलेगा हमें कि एस या पी है। अगर ये एस है तो सिंपल सी बात है ये ए है, तो मैग्नीशियम हो जाएगा टू ए। जल्दी से लिख लो इस तरीके से। अच्छा नेक्स्ट आ जाते हैं, अगर हम कर लें नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का सेवन है। अच्छा भाई मज़ा नहीं आ रहा मुझे, पर्पल पेन से मैं रेड कर दूँ। <clears throat> ठीक है जी, थोड़ा सा रेड जो है ना सही लगता है। One s two, two s two और टू पी थ्री। चलो भाई तीन दो पाँच छः और एक सात हो गए सात Electron. ठीक है जी, एटॉमिक नंबर सात है। अब हम आ जाते हैं इसके Block पर। इसका Block क्या है, Block इसका क्या है, ये देखो आप पी, आप कहोगे इसका Period क्या है, इसका जो Period है वो हमारे पास क्या हो जाएगा सेकंड, क्योंकि आपको पता है highest principal of quantum number क्या है, टू है, तो ये हो जाएगा Period इसका सेकंड। और हमारे पास इसका Group, इसका Group क्या है, अब बताओ इसका Group हमारे पास क्या आएगा, फाइव कैसे आएगा। अब आप अपने यहाँ देखा when last orbit is P and D, या अब आ जाता है वो कहानी एक अलग हो जाती है, वो भी मैं आपको आगे पी और डी वाली कहानी भी बताती हूँ। अगर ये पी और एस आ जाता है इस तरीके से, लास्ट ऑर्बिट पी पे, अगर एस है तो सिर्फ सिंपल जो एस के ऊपर नंबर मौजूद होगा ना हमारे पास, जितने Electrons होंगे उसके अकॉर्डिंग आप Group बता दोगे, भाई टू है, वन है, ठीक है, तो इस तरह बता दोगे। लेकिन अगर ये पी आ जाएगा ना थ्री, तो आप क्या करोगे, इस एस और पी इन दोनों के जो Electrons हैं इनको ऐड कर दोगे, तो ये हो जाएगा टू प्लस थ्री फाइव। तो आप कहोगे इसका ग्रुप फाइव है और सब ग्रुप क्या है, देखो पी हो या एस हो तो उसका सब ग्रुप ए होता है, तो ग्रुप इसका फाइव ए है। इस तरीके से करना है, ठीक है जी। अगर एस और पी वाली कंडीशन आती जाएगी तो इस तरीके से आप करोगे, जैसा कि हमने किसमें आपको बताया, पीछे मैंने आपको कार्बन में बताया, कार्बन में आपको दोबारा भी बताऊंगी अभी। अब हम कर लेते हैं फेरिक या आयरन, इसका एटॉमिक नंबर है ऊपर छब्बीस। चलो इसकी Electronic configuration करो पहले, one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, three d six, ठीक है। अब बताओ इसका Block क्या है। अब हम अगर इसकी बात करें इसके Block की, तो आप Block कहोगे मिस इसका डी है, डी Block है। इसका Period क्या है, highest principal of quantum number क्या है हमारे पास यहाँ पर। अच्छा देखो, अब यहाँ पे हमारे पास, यहाँ पे आप एक चीज़ यहाँ पे नोट करो कि हमारे पास यहाँ पर इसका लास्ट ऑर्बिट जो इस फिर हम इसका जो Period लेंगे ना वो हम ऐसे लेंगे फोर, ये फोर Period है, इन दोनों को लेंगे, ठीक है जी। अब डी नहीं, थ्री नहीं लेंगे, अब हम फोर लेंगे, क्योंकि यहाँ पर highest principal of quantum number लेना होता है जो हमारे पास है फोर्थ, ठीक है। अब आ जाएगा ग्रुप, जिस तरह थोड़ा थोड़ा चेंजिंग आती जाएगी बताती जाऊंगी। ग्रुप कैसे लोगे, सिक्स और टू, इनके Electrons ऐड कर लोगे, सिक्स प्लस टू, सिर्फ एक एस वाहिद होगा, अगर वो अकेला लास्ट में आ रहा है तो आप उसके ऊपर जितने Electrons होंगे इसके अकॉर्डिंग जो है आप ग्रुप बता दोगे हमारा ग्रुप ये है। अगर एस पी आ गया या एस डी आ गया तो इसके अकॉर्डिंग आप इसको देखोगे, ठीक है जी। हाईएस्ट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या है, ये फोर है और ये थ्री है तो फोर हो जाएगा। और ग्रुप हमारे पास क्या हो जाएगा, सिक्स में टू ऐड कर दोगे तो ये हो जाएगा हमारे पास एट। तो आप कहोगे कि हमारे पास हमारा ग्रुप जो है वो एट है, और जिसका लास्ट ऑर्बिट एस या एफ, सॉरी डी और एफ होता है तो उसका सब ग्रुप क्या होता है, बी होता है। ये चीज़ याद रख लो कि अगर हमारे पास हमारा लास्ट ऑर्बिट क्या है बच्चे, लास्ट ऑर्बिट जो है वो हमारे पास हमारा डी या एफ होगा, तो हमारे पास उसका जो सब ग्रुप हम लेंगे, जो हम सब ग्रुप लेंगे वो हम बी लेंगे, इसलिए हमने यहाँ पे बी लगाया। तो आप कहोगे इसका Block डी है, Period इसका फोर्थ है और ग्रुप जो है इसका एट बी है, ठीक है जी। चलो आगे आ जाओ। ये हमने फेरिक का भी मैंने आपको लेना बता दिया, कार्बन मैंने आपको लेना बताया। अच्छा जी, अब मैग्नीशियम बता दिया है, नियॉन बता देते हैं, नियॉन। अच्छा जी, इसका टेन होता है, ठीक है। अच्छा, इसका टेन होता है, कैसे इसकी Electronic configuration करो तो हम कहेंगे one S two, two S two, two P six, ठीक है। तो इसका Block क्या होगा, हमारे पास इसका जो Block है वो पी है, और जो हमारे पास इसका Period है वो हमारे पास टू है, ठीक है। और इसका हमारे पास जो Group है वो क्या होगा, इन दोनों को ऐड कर लोगे तो सिक्स और टू, तो ये हो जाएगा एट। इस तरह करके लिख लो बेशक एट, ऐसे भी लिखना चाहते हैं तो लिख लें पहले एट, और सब ग्रुप क्या हो जाएगा ए, क्योंकि इसका लास्ट ऑर्बिट एस और पी है तो हमारे पास सब ग्रुप ए होगा। नियॉन भी हो गया, मैग्नीशियम हो गया, कार्बन भी मैंने आपको बता दिया था। अब जिंक और निकल थोड़ा सा इसका अलग है, ये मैं आपको बता दूँ, इसकी ज़रा कहानी थोड़ी सी अलग होती है, वो आप देख लें, ये आ सकता है एग्जाम में। जिंक थर्टी, अब बताओ इसकी Electronic configuration क्या होगी। आप बोलोगे one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten. मेरे ख्याल में हो गए तीस, छः दो आठ दो दस, छः दो आठ दो दस, दस और ये तीस हो गए, थर्टी हो गया, सही है। अच्छा, अब यहाँ पे हमारे पास हमारा Block क्या है, हमारा हमारा Block डी है, ठीक है। अच्छा, Period हमारे पास हमारा क्या है, हाईएस्ट नंबर ऑफ क्वांटम। देखो आखिरी डी आ रहा है, ऐसा रहा तो इन दोनों की बात उठाएंगे, इन दोनों को। तो हमारे पास हाईएस्ट क्या है, फोर है, तो हम लिखेंगे इसका फोर्थ Period है। और हमारे पास हमारा Group क्या है, Group कैसे पता चलेगा। अब यहाँ पर देखो मैंने आपको कहा था इन दोनों के Electrons को आप ऐड कर दोगे, लेकिन यहाँ पे हमारे पास डी जो है वो टेन है और डी ऑर्बिट जो है कंप्लीट होता है ना, only complete only whole tens, तो हम इस टेंस को काट देंगे, ठीक है, टेन नहीं आएगा। अब हमारे पास ये जो फोर एस टू है ना, तो हमारे पास इसके ऊपर कितने Electrons मौजूद हैं, टू मौजूद है, तो एस के ऊपर टू है तो हम यहाँ ले लेंगे टू, और जिसका और लास्ट ऑर्बिट डी और एफ होता है तो उसका सब ग्रुप बी होता है, ऐसे। अब यहाँ टेन Electrons आ रहे थे, उसको हमने यहाँ से कैंसिल कर दिया। इस तरह कहानी होगी तो आपने कैंसिल कर देना। तो हमारे पास इसका Block डी हो जाएगा, जिंक का Period फोर्थ हो जाएगा, Group जो है वो एट भी हो जाएगा। Group में बच्ची ने पूछा था मिस आपने ट्वेल्व क्यों नहीं लिखा, अब आप खुद समझदार हैं, इसका जवाब मुझे कमेंट में देंगे, ठीक है जी। अच्छा जी, आगे आ जाते हैं निकल। निकल का कितना होता है, अट्ठाईस होता है। कर कर देखो इसका भी, चलो one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, फोर एस टू और थ्री डी एट हो जाएगा मेरे ख्याल में। एक कर कर देखती हूँ, छः दो आठ दो दस, दो बारह, ये दस लगा लो यहाँ से तो ये पूरा बीस हो गया, ये अट्ठाईस हो गया। अच्छा अब यहाँ पर बताओ Block क्या है हमारा। हमारे पास जो हमारा Block है वो हो जाएगा डी, जो हमारे पास हमारा Period है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखो इन दोनों को उठाओ, Period क्या होगा हमारे पास हमारा फोर्थ, क्योंकि हमारे हाईएस्ट क्वांटम नंबर लेना होता है ना हमें, highest principal of quantum number four हो गया। और हमारे पास जो हमारा ग्रुप है वो क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास ग्रुप हमारे पास हो जाएगा यहाँ पे बच्चे। अब आप मुझे बताएं एट और टू का प्लस करोगे नहीं करोगे इनके Electrons को प्लस, या प्लस करना चाहिए हमें यहाँ पर, ठीक है। अब हमारे पास हमारा आठ है ऊपर और दो ये है, तो आप मुझे बताएं आठ और दो दस, तो टेन Electrons तो वैसे भी डी में होल्ड, डी कंप्लीट ही होता है ना, D orbit is complete only holds ten. तो हमारे पास यहाँ पर देखो एट और टू अगर मैं ऐड करती हूँ तो ये दस बनता है, तो क्या यहाँ पे टेन होना चाहिए? नहीं। तो फिर हम क्या करेंगे, इस फोर एस टू को हटा देंगे, स्किप कर देंगे और ये थ्री डी ये जो एट आ रहा है ना ये ले लेंगे। इसीलिए निकिल और मैंने आपको जिंक दोनों समझा दिए। एट हो गया और सब ग्रुप क्या है हमारे पास यहाँ पर क्या होगा, ए होगा। जब हमारे पास ये डी का कैंसिल हो जाएगा, जब हम इसको हटा देंगे तो हमारे पास सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो हमारे पास एस है ये हम इसका सब ग्रुप लेंगे जो ए होगा, ठीक है, क्योंकि इन दोनों को ऐड करने पे भी टेन बन रहा है, टेन तो हमने लेना ही नहीं है किसी भी हालत में, ठीक है। तो यहाँ से भी हमारे पास जो डी है वो हमारा यहाँ पे हमारा एस कैंसिल हो जाएगा अभी, ठीक है जी। अगर डी में टेन Electrons आ जाते डी ऑर्बिट में तो हम पूरा डी हटा देते। इस तरीके से आपने करना होता है। तो इन दोनों को कुछ इसकी कंडीशन अलग होती है, निकल की और जिंक की, तो इसकी आपने अच्छे से प्रैक्टिस कर कर जानी है। अच्छा एक ब्रोमाइड भी होता है, उसकी भी उसकी भी देख लें, उसका भी थोड़ी सी अलग कहानी होती है, वो मैं आपको बता देती हूँ। जैसे कि इसका नंबर होता है पैंतीस, thirty five, one S two, two S two, बाकी तो आसान होते हैं, आप पहचान लोगे, एस पी होगा, दोनों के इलेक्ट्रॉन को ऐड कर दोगे। ये डी वाली कहानी आ जाए तो फिर आपको थोड़ा सा एहतियात बरतनी होगी, प्रैक्टिस पे बेस करता है। Three S two, three P six, four S two, three D ten. वैसे बेसिक बेसिक ही बच्चों को वो लोग देते हैं, लेकिन फिर भी आना चाहिए, अगर आ गया तो क्या करोगे। फोर एस फाइव, याद रखिएगा Chemistry का पेपर वो पेपर होता है बच्चे बच्चे जिनको आता है ना, याद रखिएगा मैंने आपको हमेशा यही बात बताती हूँ, जिन बच्चों ने डेफिनेशन और इंपॉर्टेंस ऑफ Chemistry कर लिया, एक सवाल तो इनका फेवरेट क्वेश्चन होता है Chemistry में पेपर में, ये ज़रूर आता है। सेकंड क्वेश्चन आप लोगों ने Electronic configuration करनी है, बैलेंस इक्वेशन करनी है, ये number of proton electron neutron निकालना बताना, कुछ फार्मूलाज बताऊंगी वो कर लेने, डॉट क्रॉस क्रॉस प्रोडक्ट मैंने आप लोगों को बताया था वो निकालना है, Number of moles, number of molecules निकालना सीखने हैं, ठीक है। फिर आप लोगों ने जो है वो अब बताना है कि कितने नंबर ऑफ प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और Electrons वगैरह, ये भी मैं आपको बता दूंगी कि किस तरीके से निकलता है, कितने Protons हैं, कितने Electrons हैं। फिर कन्वर्ट करना होता है कि आपके पास सेंटीग्रेड टेम्परेचर को देख लीजिएगा, सेंटीग्रेड को केल्विन में कैसे करेंगे, फ़ारेनहाइट को सेंटीग्रेड में कैसे करेंगे, सेंटीग्रेड को केल्विन में, केल्विन को सेंटीग्रेड में, ये सारी चीज़ें मैंने आप नंबर ऑफ मोल्स, मॉलिक्यूल्स और कुछ Numericals वगैरह बताए थे। अगर से भी कंप्लीट equations हैं, जैसा कि अगर आप ये चार पांच चीज़ें कर कर चले जाते हैं और लॉन्ग में आप lead storage battery, lead storage battery और ड्राई सेल कर कर चले जाते हैं, एक दो सवाल और बताए हैं मैंने guess paper में, तो आपका Chemistry का पेपर तो यही हो गया पूरा। बच्चे पूरा पूरा साल रट रहे हैं क्योंकि एक सवाल डेफिनेशन से आता है, एक सवाल पहले ही मैं आपको ये दिखा देती हूँ, दोबारा guess paper बता दूँगी, पहले हम इसको कर लेते हैं, फिर आपको थोड़ी सी चीज़ें और मैंने आपको डिस्कस करनी थी वो भी मैं इसी वीडियो में करूँगी, यहीं से आपका कवर हो जाता है, ठीक है जी। हम कर रहे थे यहाँ पर बच्चे, हमने मैग्नीशियम, अच्छा यहाँ पे आगे अब देखो काउंट कर लो, दस पाँच पंद्रह और ये दस और दस बीस, ठीक है पैंतीस हो गया। अब हमारे पास हमारा जो Block है वो पी है, अच्छा पाँच ये हो गए, फोर पी होना चाहिए ना, फोर पी फाइव डी के बाद फाइव आएगा, ठीक है। अच्छा अब यहाँ देखो डी में तो टेन Electrons आ रहे हैं, तो इसको तो हम स्किप कर देंगे, होल्ड नहीं कर, ठीक है, टेन तो होगा, कंप्लीट होगा ना, इसको तो हमने लेना ही नहीं है। अब हम इस वाली कहानी में इस फोर एस टू को और इस फोर पी फाइव को लेंगे। अब हमारे पास हमारा बताओ Period क्या है हमारे पास, सॉरी Block हमारे पास हमारा पी है, और इस कंडीशन में हमारा जो हमारा Period है वो आ जाएगा फोर्थ, ठीक है, और जो हमारा Group है वो हमारे पास हो जाएगा हमारा Group सेवन, पाँच ही है और दो उसके Electron तो हो जाएंगे सेवन, और आपको पता है एस और पी और सब ग्रुप होता है ए। इस तरह कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जो मैंने आप लोगों को थोड़ी मुश्किल होती हैं, वो मैंने आपको करवा दी हैं, बाकी सारे इसी तरीके से होंगे। बाकी कार्बन करा दिया, मैग्नीशियम, निकल, नियॉन, मैग्नीशियम वगैरह ये सब आपको आ गए। इनकी कहानी थोड़ी सी निकल हो गया, जैसे जिंक हो गया, इनकी थोड़ी सी अलग होती है, तो ये भी मैंने आप लोगों को बता दी है। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को आज के लेक्चर में बताइएगा कैसा लगा, और इस तरह के अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको पूरा सॉल्व करवा दूँ इसी तरीके से टाइम, बेटा मैं बोर्ड पे मेरे पास टाइम निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, ये थोड़ा सा इस तरह मैं एडजस्ट कर लेती हूँ थोड़ा, जब मुझे टाइम मिलता है थोड़ा बहुत तो मैं इस तरह लेक्चर्स बना के इसके ऊपर ही पीडीएफ पे मैं आप लोगों को समझा देती हूँ। ये डॉट क्रॉस प्रोडक्ट भी मैं आपको इंशाल्लाह बताऊँगी कि किस तरीके से आपने करना है। फिर यहाँ पर देख लीजिए आप कहाँ गया हमारा guess paper, ये वाला देखें, ये Electronic configuration करने के साथ साथ मैंने आपको Number of Electrons, number of Protons और Number of Neutrons भी निकालना बता दी हैं। जैसा कि न्यूट्रॉन, सॉरी आपको मैंने जो है Block Period एंड Group निकालना बता दिया, I am sorry. और ये वाला सवाल जो है आपके पास आपका प्रैक्टिकल सेंटर का जो पेपर अभी Comprehensive Paper हुआ है उसमें भी आया। देखिए मैंने आपको बताया था ना आपके guess paper में, देखें एक सवाल मस्ट होता है कि इंपॉर्टेंट से डेफिनेशन पूछ लेता है, एक सवाल आपका डेफिनेशन से आता है, एक आपका लॉस से आ जाता है, ठीक है जी, एक आपका डिफरेंस से आ जाता है कि आप काफ़ी सारे डिफरेंसेस कर लिए, एक सवाल आपका डिफरेंस से हो जाएगा, कुछ बैलेंस इक्वेशंस होती हैं, ठीक है, कुछ लॉज होते हैं, कुछ साइंटिफिक रीजंस होते हैं, बस इसी तरीके से केमिस्ट्री का पेपर कुछ Numericals होते हैं। सबसे मज़े की बात है आपकी चॉइस है, मिक्स होके इस तरह सेक्शन बी सी करके अलग अलग उन्होंने कुछ नहीं दिया कि जी बी में कोई दो पोर्शन बना दी हो जी आपके न्यूमेरिकल मस्ट है करना, ऐसा नहीं है। जितना पहले आप थ्योरी अटैम्प्ट करें, बाकी जो बच जाए वो आप Numericals कर लें। बच्चे आधे आधे घंटे में केमिस्ट्री का पेपर कर कर निकल रहे होते हैं, या जो बच्चे रट्टा लगाते हैं ना, फिर वो रट्टा ही लगाते रह जाते हैं। समझ समझ के पढ़ें, इन चीज़ों को फॉलो करें और मैं इंशाअल्लाह ताला इन तमाम का आपको सोल्यूशन वन बाय वन दूंगी। अब इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर हमारा ये प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और Electrons पर होगा, किस तरीके से हमें आयंस पे भी करवाऊंगी, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन को आयन में भी और आइसोटोप में भी करवाऊंगी इन एलिमेंट्स का, ठीक है जी। कि किस तरीके से आप आयन में कैसे फाइंड करेंगे, अगर वो कह देता है आइसोटोप में निकालें तो आप कैसे निकालेंगे, तो आपको निकालना आना चाहिए। चलो मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेक्चर में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।